आइए आइए आइए, ये लीजिए लड्डू खाइए, लड्डू ये बहुत बहुत बधाई आपको। ये आपके लिए भी लड्डू।
अरे क्या हुआ?
हाँ।
तो देखिए हुआ यह है कि न जाने कितने मुद्दतों बाद, कितने अरसों के बाद, 1 करोड़ कमेंट्स, ईमेल्स, मैसेजेस और न जाने ही कितनी मन्नतों के बाद आज फाइनली story time video, ये समझ रहे हो तुम, story time video आ गई है। और बस इसी खुशी में
चुप, चुप, बिल्कुल चुप।
तो तुम में से काफी लोगों को तो पता ही होगा कि कल तक मैं गोवा में था। एंड जिनको नहीं पता यार, तुम Instagram पे फॉलो करो, तुम क्या कर रहे हो, तुम्हें नहीं पता अगर <laughs> तो जल्दी से फॉलो करो Instagram पे। हाँ तो अब हुआ यार ये कि हमारा गोवा में लास्ट डे था एंड हम गए थे बागा बीच पे, एक फेमस सा रेस्टोरेंट है जिसका नाम है बरीटोस। अब वहां पे हमने दबा के खाना खाया, बहुत सारा खाना खाया, पेट पूजा करी मस्त एकदम। वहां से बाहर निकले, वहां से हमारी गाड़ी कुछ 2 किलोमीटर दूर लगी हुई थी क्योंकि रास्ता बंद था इसलिए गाड़ी काफी दूर लगी हुई थी। हाँ तो वहां से बाहर निकल के हमने फोटोज वगैरह खींची। फोटोज वगैरह खींचने के बाद हम अपनी गाड़ी की तरफ चले गए, जो कि मैंने तुम्हें बताया नियरली 2 किलोमीटर दूर थी। अब हम अपनी गाड़ी के पास ऑलमोस्ट पहुंच ही चुके थे एंड एकदम से मेरी सिस्टर ने रियलाइज करा कि उसके पास तो उसका फोन है ही नहीं। ओह my God, हम सब भी जो उसके साथ थे, हम में से भी किसी के पास उसका फोन नहीं, तो इसका मतलब उसका फोन गया। एक अनजान शहर में तुमने अपना फोन गिरा दिया तो अब तो कोई चांस है ही नहीं ना मिलने का। फिर भी हमने कोशिश करी ढूंढने की, सड़क पर इधर उधर देखा हमने, हम कॉल करने लगे थे फोन पे, मैंने ऑलमोस्ट अपना फोन उठा लिया था, नंबर डायल कर दिया था, लेकिन एकदम से मेरे दिमाग में यही बात आई कि यार अगर किसी को सड़क पे बजता हुआ दिख गया एक फोन, एक रैंडम सा फोन सड़क पे पड़ा हुआ बज रहा है, तो फिर तो कोई भी उठा लेगा, फिर तो मिलने का कोई चांस ही नहीं है। तो फोन नहीं करा हमने, कॉल नहीं मिलाया।
Wow, Adi, you're so clever.
And ढूंढते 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 हम वापस बरीटोस रेस्टोरेंट पहुंच गए एंड वहां पे हमने रेस्टोरेंट के मैनेजर से पूछा यार आप लोगों को कोई फोन तो नहीं मिला। एंड लकीली बहुत ही अविश्वसनीय थी ये बात कि मैनेजर ने बताया कि वेटर को सफाई करते करते एक फोन मिला तो है, क्या ये वही फोन है? एंड यार वही फोन था वो। तो यार उन रेस्टोरेंट वालों का एक बहुत ही अच्छा जेस्चर था एंड स्पेशली उस वेटर का जिसने वो फोन रिटर्न कर दिया, वरना यार वो उस फोन को स्विच ऑफ करके अपनी जेब में डाल लेता, क्या ही किसी को पता चलता कि कहां गया वो फोन। मतलब तुम मानोगे मेरी बहन ने अपने फोन पे कीपैड लॉक भी नहीं लगा रखा, तो कोई भी उसके फोन को अनलॉक करके डेटा उड़ा के स्विच ऑफ करके उसका कुछ भी यूज कर ले, कभी किसी को नहीं पता चलता इस दुनिया में कि कहां गया वो फोन। लेकिन यार उस बंदे ने वो फोन रिटर्न कर दिया, बहुत ही बहुत ही बड़ी बात है। लेकिन इससे भी बड़ी बात तो अब आएगी। मेरी बहन का फोन के साथ घूमने घुमाने का ये जो नाता है ना, ये रिश्ता है, ये बहुत पुराना है।
ये रिश्ता क्या कहलाता है।
हाँ तो इस इंसिडेंट से मुझे याद आया कि आज से ऑलमोस्ट 3 साल पहले हम नानी के घर गए हुए थे, जो कि हमारे घर से ऑलमोस्ट 3 या 4 घंटे का रास्ता है। तो हम अपने घर वापस आ रहे थे, नानी के घर से हम निकले और 40-45 मिनट्स हम ऑलमोस्ट ट्रैवल कर चुके थे। एंड एकदम से मेरी बहन कहती है कि ओ शिट, मेरा फोन तो वहीं रह गया नानी के घर पे।
एंड we were like अरे तू पागल हो गई है क्या, ऑलमोस्ट 1 घंटा हम ट्रैवल कर चुके हैं, अब वापस कौन जाएगा, फोन वहां पे रह गया, क्या मतलब है। एंड मेरी बहन सामने से कहती है कि नहीं मुझे याद है मैं नानी के रूम में बैठी हुई थी, मैंने वहां पे फोन रखा था, पक्का मेरा फोन वहीं पे रह गया। तो मम्मी ने नानी को फोन मिलाया और नानी से पूछा कि देखना आपके रूम में कोई फोन तो नहीं रह गया। एंड नानी सामने से कहती हाँ यहाँ पे एक फोन पड़ा तो हुआ है। लाओ जी हो गया काम, 1 घंटा दूर आ चुके हैं हम उनके घर से एंड अब इन मोहतरमा को याद आ रहा है कि इनका फोन तो वही रह गया। अब क्या करें, पिताजी ने तो साफ साफ बोल दिया कि नहीं जी 1 घंटा वापस गाड़ी चला के उनके घर जाके फोन लाने का तो कोई सीन नहीं है, ये तो होने नहीं वाला। लेकिन अब फोन तो चाहिए। तो मम्मी ने मामा को फोन करा, मतलब मेरे मामू को, अपने भाई को फोन करा मम्मी ने एंड उनको बोला कि देख अपने ड्राइवर को बोल कि घर जाए, घर से फोन उठाए और वो फोन लेके XYZ जिस जगह पे हम उस वक्त खड़े थे वहां पर वो फोन लेकर आए। मेरे मामा ने अपने ड्राइवर को पूरा सीन समझाया जो भी हुआ है। उसके बाद वो ड्राइवर घर गया, नानी से वो फोन लिया एंड 1 घंटे तक हम वहीं पे खड़े हुए हैं एंड ड्राइवर लेके वो फोन वहां पे पहुंचता है जहां पे हम उस वक्त खड़े थे। और इस 1 घंटे में मेरी बहन ने इतना सुना, इतना सुना, नहीं मतलब सुनाना बनता है ना <laughs> अरे ऐसे कौन फोन भूल जाता है भाई। लेकिन असली चीज तो अब इसके बाद हुई यार। ड्राइवर पहुंचता है हमारे पास, फोन निकालता है और कहता है ये लो। एंड प्रेरणा मेरी बहन वो फोन देखती है और कहती है ये तो मेरा फोन है ही नहीं। एंड वो ड्राइवर वो फोन देखता है और कहता है अरे हाँ ये तो भैया का फोन है। भैया से उसका मतलब था मामा का। एंड we were like तो अगर ये भैया का फोन है तो ये फोन लेकर 1 घंटा दूर गाड़ी चलाकर क्या देने आया भाई, तू पागल है क्या? <laughs> अरे मतलब मामा ने उस ड्राइवर को ऑलरेडी पूरा सीन समझा दिया था कि मेरी भांजी का फोन ऐसे घर पे रह गया तो तू जा वो फोन ले घर से और उनको जाके दे के आ। तो यार अगर तू 1 घंटा दूर गाड़ी चला के फोन देने आया और तुझे ये भी पता है कि ये मामा का फोन है, तू आया क्यों है? अबे क्या पागल है क्या? अबे गधे दिमाग में भूसा भरा है क्या? <laughs> मतलब क्यों भाई, हेलो। <laughs> लेकिन अगर ये मामा का फोन है तो प्रेरणा का फोन कहाँ गया? एंड अब I was like एक सेकंड, मैंने अपना फोन निकाला, प्रेरणा का नंबर डायल करा and you know what, Prerna का फोन उसी के हैंडबैग में जो उसने अपने कंधे में टांग रखा था उसी में ही वाइब्रेट कर रहा, गुडर गुडर। तो पिछले 1 घंटे से हम वहां पे फालतू में खड़े थे, किसी के भी दिमाग में ये नहीं आया कि एक बार फोन करके उसको डायल करके चेक कर लेते हैं कहां पे है। क्यों? क्योंकि प्रेरणा ने इतने कॉन्फिडेंस के साथ बोला ना, अरे मेरा फोन तो नानी के घर पे ही रह गया, कि यार किसी को लगा ही नहीं कि इसके पास हो सकता है। उसने बोला इतने कॉन्फिडेंस से कि नहीं पक्का नानी के रूम में ही पड़ा हुआ है, मुझे याद है मैं वहां बैठी हुई थी। तो हमने भी बिलीव कर लिया, हमने 1-1.5 घंटा वहां पे ऑलमोस्ट खड़े खड़े खराब कर दिया था। एंड मेरी बहन जो ऑलरेडी बहुत सुन चुकी थी, अब तो पूछो मत, बादल फट गए उसके ऊपर, घड़न घड़न घिरे घिरे आए बहुत भाई। इसके बाद तो बहुत बहुत डांट पड़ी उसे। तो बस यही है मेरी बहन और उसके फोन का ये जो रिश्ता नाता है ना, ये बहुत बहुत पुराना है। ये बंधन तो प्यार का बंधन है।
प्रेरणा तू बेस्ट है, I love you. <laughs> You can check out Prerna के चैनल पे हमने एक वीडियो करी थी साथ में, एक Collab video करी थी जिसमें मैंने उसका मेकअप करा था, बहुत ही कुछ कमाल का था वो, तो तुम वो वीडियो देख सकते हो, अभी स्क्रीन पे लेफ्ट साइड पे आ रहा होगा। वीडियो को लाइक कर देना इस वाली वीडियो को, वीडियो पे एम रखते हैं 1 लाख लाइक्स का, 100 के लाइक्स, एंड अगले हफ्ते पक्का फिर से storytime वीडियो। अगली वीडियो में मिलते हैं फिर, thanks for watching.